नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ आशीर्वाद। आप सभी का स्वागत है ias mantra के यूट्यूब वीडियो चैनल पर। आइए चर्चा प्रारंभ करते हैं इस स्पेशल इशू पर। अर्जेंटीना में इन्फ्लेशन काफी कम हो गया है दोस्तों। जो इन्फ्लेशन 100 परसेंट पचास परसेंट चल रहा था वहां पर, वो अब चार परसेंट से भी नीचे आ गया दोस्तों। ढाई सालों में सबसे लोएस्ट लेवल पर आ गया। जी हाँ, अर्जेंटीना में इन्फ्लेशन कम हो गया। अब इन्फ्लेशन कैसे कम हो गया, बड़ी ताज्जुब की बात है, क्योंकि वहाँ नए राष्ट्रपति जो आए हैं दोस्तों, नए राष्ट्रपति जेवियर मिली ने शपथ दिसंबर में ली थी और दिसंबर से लेकर यहाँ तक आते आते पचास परसेंट इन्फ्लेशन को चार परसेंट पे लेकर आ गए। तो बड़ी काबिल तारीफ काम किया उन्होंने तो यहाँ पर दोस्तों। तो जुलाई महीने का चार परसेंट ढाई सालों से कम है अपने आप में दोस्तों। तो निश्चित तौर पर अच्छा काम लग रहा है देखने में। हाँ, एवरेज अभी भी एनुअल की बात करें, साल भर का देखें तो अभी भी दो सौ तिरसठ परसेंट है। एवरेज देखें बारह महीने का तो टू सिक्सटी थ्री परसेंट, यानी जो छः महीने पहले इनके गए हैं उसमें तो तीन सौ चार सौ परसेंट गया था लगभग ये। तो अभी भी एवरेज दो सौ तिरसठ परसेंट बना हुआ इन्फ्लेशन आपके यहाँ पर अर्जेंटीना में दोस्तों। ठीक है, आखिर क्या किया इन्होंने वो समझेंगे। इन्होंने क्या किया दोस्तों, आ, इन्होंने एक प्रकार से कहा घाटा कम करेंगे बजट का, बजट में सारे खर्चे रोक दिए इन्होंने यहाँ पर। अब सारे जब खर्चे रोक देंगे, बजट कटौती करेंगे, जब बजट कटौती करें तो असर किस पर पड़ता है इसका आमतौर पर गरीब जनता पर। तो गरीबों के बेसिकली उन्होंने मुश्किलें कर दी गरीबों के लिए, उनकी स्कीमें बंद हो गई बहुत सारी गरीबों की चल रही थी, भोजन की, स्कूल की, स्वास्थ्य की, सब बंद कर दी इन्होंने। तो लोगों का मानना है इन्फ्लेशन कंट्रोल करने का जो आपका तरीका है वो गरीबों के लिए मुश्किलें बढ़ा सकता है। इसके अलावा एक काम और उन्होंने किया यहाँ पर, जो सरकार सब्सिडी देती थी बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री को, टैक्सेशन देती थी, छूट देती थी, सब बंद कर दिया उन्होंने यहाँ पर। इससे इंडस्ट्री बंद हो गई, इंडस्ट्री बंद हो गई तो डिमांड कम हो गई अपने आप में, और डिमांड कम हो गई तो इन्फ्लेशन कम हो गया। यानी कुल मिलाकर ये इन्फ्लेशन कैसे नीचे लाया गया, मंदी कराकर, बंद कराकर चीज़ों को। तो ये जो इन्फ्लेशन है, महंगाई, समझिएगा आप क्या कह रहे हैं, आपने महंगाई कम की, इन्फ्लेशन कम किया जनाब, बहुत अच्छी बात है। इन्फ्लेशन कम हो सकता है, डिमांड कम हो जाए, या तो तब हो सकती है इन्फ्लेशन कम हो जाए या सप्लाई बढ़ जाए, है ना, ये हो सकता है। तो सप्लाई की बात उन्होंने डिमांड को कम करने का प्रयास किया। सरकार का बजट घाटा, बजट कम कर दिया सरकार का, खर्चे नहीं करेगी सरकार। सरकार जो टैक्स छूट देती थी लोगों को वो बंद कर दी इन्होंने। सरकार सब्सिडी देती थी लोगों को वो बंद कर दी इन्होंने यहाँ पर। इससे अल्टीमेटली क्या हुआ, इससे अल्टीमेटली इंडस्ट्री काम नहीं कर पा रही अब यहाँ पर, इंडस्ट्री काम नहीं कर पा रही, गरीब व्यक्ति के पास पैसा नहीं बचा, वो लोन कहना चाहिए वो अब काम नहीं कर पा रहा। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, कोई काम ही नहीं कर रहा, मतलब क्या हुआ, जनरेट क्या हुई मंदी दोस्तों। और मंदी का सीधा मतलब होता है कहीं ना कहीं बस उत्पादन होगा ही नहीं, और क्या होगा, महंगाई कम हो जाएगी। जी हाँ, तो महंगाई कम होने का जो कारण दिया गया वो है मंदी का आना अर्जेंटीना के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर जो जस्ट राष्ट्रपति जेवियर मिली साहब, वो बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक ऑस्टेरिटी मेजर प्रोग्राम, जी हाँ, बहुत बड़े बड़े कटौती कार्यक्रम लेकर आए हैं। वो जीरो बजट की बात कर रहे हैं वो, और उनका कहना है कि वो कम कर देंगे इन्फ्लेशन को। सोचिएगा, इन्फ्लेशन नंबर पच्चीस परसेंट था और उन्होंने करेंसी का डिवैल्यूएशन कर दिया, करेंसी का मूल्यन कर दिया अपनी यहाँ पर। अवमूल्यन करने से क्या होता है मालूम है आपको? अवमूल्यन करने से कि करेंसी एक डॉलर सत्तर रुपये का था, नब्बे का हो गया तो क्या होगा? डेप्रिसिएशन हो गया करेंसी के अंदर, डिवैल्यूएशन हो गया करेंसी के अंदर, तो क्या होगा? आपके एक्सपोर्ट बढ़ जाएंगे, आपके इंपोर्ट खत्म हो जाएंगे, चीजें बाहर से आना बंद हो जाएंगी, सप्लाई कह सकते हैं एक प्रकार से बाहर से मंगा ही नहीं पाएंगे सामान, और नहीं मंगाएंगे तो डिमांड भी आपकी खत्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो अल्टीमेटली काम क्या उन्होंने किया है, डिमांड को क्रश करने का प्रयास किया है चीज़ों को महंगा करके, डिमांड खत्म कर दी है यहाँ पर। आ, इसके अलावा देखें हम लोग यहाँ पर सरकार दिखा रही है, सरकार का बजट फायदे में आ गया है, सरकार ने कहा बजट फायदे में, हमारे पास इनकम ज़्यादा है, टैक्स छूट छोड़ दी, सब्सिडी देना बंद कर दिया, फॉरेक्स नहीं खर्च करेंगे तो सरकार पैसा बच रहा है सरकार के पास अब, और सरकार को देना कम है, यानी खर्चे कम है सरकार के, आमदनी ज़्यादा है, सरकार को टैक्स में सरप्लस मिल रहा है। कब मिलेगा? देश घाटे में है यार, यानी खर्चे कम कर दी, खर्चे गरीबों के, सब्सिडी के, टैक्स छूट के सब बंद कर दिया आपने यहाँ पर। तो यहाँ पर राइटर मानते हैं दोस्तों कि ये जो इन्फ्लेशन आपने कम किया है, recession always produces drop in inflation. जी हाँ, ये यहाँ पर कमेंटेटर कह रहे हैं या कहना चाहिए प्रकार से विशेषज्ञ जानकार कहते हैं कि मंदी का परिणाम है कि आपने जो इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया है। तो एक तरीका है इनका करने का ये। आप देखें तो इस साल की पहली तिमाही में इकोनॉमी कम हो चुकी है माइनस फाइव पॉइंट वन परसेंट। ये जीडीपी ग्रोथ है यहाँ का इस साल का फर्स्ट पहली तिमाही का। रिसेशन बहुत सीधी बात दोस्तों, स्लो डाउन है अपने आप में, ये कंस्ट्रक्शन रुक गया है, मैन्युफैक्चरिंग खत्म हो गई है। जब मैन्युफैक्चरिंग नहीं करेंगे, कंस्ट्रक्शन नहीं करेंगे, सामान की मांग खत्म, सामान की मांग खत्म तो इन्फ्लेशन खत्म। जी हाँ दोस्तों, उनका मानना ये है, ये काम कर रहे हैं यहाँ पर लगातार। रिटेल सेक्टर नीचे आ चुका है दोस्तों, आ, लगातार उद्योगों को नुकसान हो रहा है। छः लोगों को हमने कहा यहाँ पर छः लाख लोगों को सरकार ने सहायता देना बंद कर दिया एक प्रकार से, जॉब चलेगा इनके यहाँ से यहाँ पर व्हाट एवर। तो यहाँ पर समझ सकते हैं अर्जेंटीना में इन्फ्लेशन तो कम हो गया दोस्तों, इन्फ्लेशन तो कम हो गया यहाँ पर, लेकिन इन्फ्लेशन कम करने की जो पॉलिसी है सरकार की वो काफी आलोचना के घेरे में है इस समय। उम्मीद कर रहा हूँ टॉपिक क्लियर होगा दोस्तों आपके लिए हमारा ये। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आपको बताइए कमेंट बॉक्स में। आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे संग मेरी CURRENT AFFAIRS क्लासेस दोस्तों, जो उपलब्ध हैं जीएस विद आशीर्वाद ऐप के ऊपर, जहां डेली क्लास होती है और नोट्स प्राप्त होते हैं। इसके अतिरिक्त आप जुड़ सकते हैं ऐप पर हमारे PT और मेंस के विशेष कार्यक्रम पर। लॉग इन कीजिए हमारी ऐप पर। Thank you.